नमस्कार, Jasbir Creations चैनल पे आप सब बहनों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए न्यू बॉर्न बेबी का स्वेटर लेके आए हैं। हमारे व्यूअर्स की बहुत फरमाइश आ रही थी कि मैम आप न्यू बॉर्न बेबी का स्वेटर बनाएं। इससे पहले भी हमने न्यू बॉर्न बेबी का रेड और वाइट बनाया है, उसमें हमने टू कलर डाले थे और वो बनकर बहुत अच्छा लगा है। हमने वीडियो अपलोड कर दी है। अब हम न्यू बॉर्न बेबी का स्वेटर बनाने जा रहे हैं जो कि एक ही कलर में होगा और डिजाइन में होगा। तो इसको गले से स्टार्ट किया है हमने और इसमें हमने देखिए डिजाइन डाला है, इधर भी इधर भी। ये शोल्डर है, ये फ्रंट है। जो हम बटन पट्टी बुनेंगे उसके साथ हमने डिजाइन बनाना है दोनों तरफ, जो कि लॉन्ग तक चलेगा। और जो बैक में है उसमें भी हमने ये देखिए डिजाइन डाला हुआ है। बैक में भी आएगा, बैक में बैक और फ्रंट हम इकट्ठा बुनेंगे तो बैक में शोल्डर तक ही आएगा, जितने शोल्डर हैं। उसके बाद इसमें हम नहीं डालेंगे, फ्रंट में हम डालेंगे इसका डिजाइन जो ये साथ में बटन पट्टी के साथ चलेगा। ये बटन होल रखे हैं हमने, ये देखिए। तो मेन पर्पस है कि हमने इसको गले से स्टार्ट कैसे करना है, कितने फंदे रखने हैं, उसी हिसाब से हम इसको डिवाइड करेंगे फंदों को और डिजाइन को स्टार्ट करेंगे। तो इसको कैसे डिवाइड करना है, कैसे डिजाइन बनाना है, वो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो फुल वीडियो हम बाद में अपलोड करेंगे जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा। स्टार्टिंग में हम सिर्फ इतना ही बताएंगे आपको गला कि इसको स्टार्ट कैसे करना है, क्योंकि कई मेरी बहनें हैं उन्होंने मुझे कमेंट्स करके यही बोला है कि आप स्टार्टिंग बताइए, आगे फंदे मतलब कैसे डिवाइड किए हैं, कितने कितने, वो बता दीजिए, उसके बाद हम आगे बुनेंगे। तो ये उन्हीं की फरमाइश पे है, ये न्यू बॉर्न बेबी का है। हमने बैक को अलग से डबल नहीं बुना है कि जहां से छोड़ दिया फिर बुन लिया पीछे को फिर फिर नहीं, क्योंकि ये न्यू बॉर्न बेबी का है, ये सिंपल और सीधा बनता है। तो इसको कैसे स्टार्ट करना है, कितने फंदे डालने हैं, वो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको जब इसको स्टार्ट करेंगे उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करेंगे डिजाइन की, तो आप उसको देखना और फिर बनाना। तो चलिए फ्रेंड, इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं।
जी देखिए फ्रेंड, हमने 78 फंदे डाल लिए हैं। 78 फंदे हमने कैसे डालने हैं, डाले हैं वो आपको बता देते हैं। जी हमने टू पीस लिए हैं, इधर वाले और इधर वाला हमने वन पीस लिया है। तो हम जैसे फंदे डालते हैं एक एक पीस लेके, बस इधर टू रखने हैं अंगूठे वाली साइड, उंगली वाली साइड वन पीस है, तो ऐसे फंदे डालेंगे तो ये फंदे बन जाएंगे। तो हमने 78 फंदे डालने थे, वो हम अब डाल लिए हैं। और ये जो हमारी बनी है ये राइट साइड है, जब हमने फंदे डाले तो राइट साइड है, अब ये रॉन्ग साइड है। तो हमने सीधा सीधा बुनना है, चार लाइनें हमने सीधी सीधी बुननी है। तो रॉन्ग साइड है, एक फंदा उतारा सिंपल, वैसे फर्स्ट फंदा तो बुनते ही हैं, और फिर हमने सीधी तरफ किया और सीधे फंदे बुने ऐसे, क्योंकि हमने पूरे स्वेटर में सीधा सीधा ही बुनना है। ये देखिए, और इस राइट साइड से ये देखिए बन के आ गया। बस ऐसे सीधा सीधा आप बुनते जाइए। तो हमने आठ सिलाई बुननी है, लेकिन हमने चार सिलाई बुनने के बाद हमने बटन होल भी रखना है, क्योंकि ये गले से स्टार्ट हो रहा है स्वेटर, इसलिए तो गले से स्टार्ट होगा तो बटन होल तो रखेंगे, बटन भी लगाने हैं, इसलिए हम चार लाइनें मतलब दो लाइनें उल, उल्टी उल्टी जो दिखेंगी वो बनाकर आपको दिखाएंगे। फंदे आपने सिंपल से डालने हैं, क्योंकि ज़्यादा टाइट नहीं डालने हैं, ऊपर बच्चे का गला स्टार्ट होगा बनना, इसलिए। ये देखिए, और हमारी ये दस नंबर की सिलाई है, दस नंबर से हम बुन रहे हैं, नीडल जो है वो दस नंबर है, इसी से हम पूरी सिलाई बनाएंगे, फिर दूसरी तरफ से भी सीधा ही बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड, हमने रॉन्ग साइड से सीधी सिलाई बनाई है और राइट साइड पे एक लाइन आ गई है। अब हम जहां भी ये हमारी राइट साइड है तो हम फर्स्ट फंदा जिस डायरेक्शन में है उतारेंगे और इस फंदे को हम बिना बुने उतारेंगे, ठीक है। बिना बुने उतारा, ये हम चेन बनाएंगे बटन पट्टी के साथ। तो एक फंदे को सिंपल उतारा, बाकी फंदे हम सारे सिंपल सीधे सीधे ही बुनेंगे ऐसे।
ये देखिए, एक फंदा सिंपल उतारा और इसको हमने उतारा था सिंपल, ये दो फंदे सिंपल उतार लिए बिना बुने, फिर हमने ये फंदे बुनने स्टार्ट कर दिए हैं। तो ऐसे हम पूरी सिलाई अब सीधी सीधी बनाएँगे और एंड पे भी आपको बता देंगे कि हमने चेन कैसे बनानी है, ठीक है। वो चेन जब साथ में बनती है तो बहुत सुंदर लगती है स्वेटर में। ये देखिए फ्रेंड, ये राइट साइड है ना, तो हम लास्ट में आ गए हैं। फर्स्ट तो हमने दो फंदे सिंपल उतारे थे, लास्ट में हमने क्या करना है, एक फंदा सिंपल उतारना है, जिस ऐसे जो लास्ट से ये सेकंड वाला, इसको सिंपल उतारा और दूसरे को सीधा बुन लिया ऐसे। हाँ, हमने क्या करना है, इस फंदे को भी सीधा बुनना है, मतलब इसको सिंपल उतारना है, उतारेंगे तो उल्टा ही आएगा, इसको सीधा बुनना है। <clears throat> देखिए एक बार फिर हम आपको बता रहे थे कि लास्ट वाला फंदा हमने कैसे करना है। लास्ट वाला फंदा हमने सीधा बुनना है और दूसरा भी सीधा बुनना है। तो हमने दो फंदे सीधे बुने, टोटल ही फंदे हमने सीधे बुन दिए। सीधी सिलाई बुन रहे हैं तो सीधे ही फंदे बुने हैं। अब हमने क्या करना है, अब हमने अपनी उल्टी साइड आना है। उल्टी साइड पे इस फंदे को हमने उल्टा बुनना है, इसको भी उल्टा बुनना है, ठीक है। दो फंदे हमने उल्टे बुन लिए। अब हम थ्रेड पीछे करेंगे और बाकी फंदे सीधे बुनेंगे ऐसे, क्योंकि हमने बटन पट्टी के साथ एक चेन सी बनानी है जो बड़ी सफाई से बनेगी। वो हम फिर आगे चल के आपको फिर बताएँगे कैसे। तो फिलहाल अभी हमने स्टार्ट की है, अब इसके लास्ट में भी हम बताएँगे कि हमने क्या करना है, क्योंकि ये रॉन्ग साइड है। राइट साइड से हमने दोनों फंदे ऐसे किए थे। ये देखिए फ्रेंड, हम सीधा बुनते हुए जहाँ तक आगे, अब हमने लास्ट में क्या करना है, क्योंकि सीधा ही बुन रहे हैं तो हम ये रॉन्ग साइड है तो रॉन्ग साइड से जो लास्ट वाले फंदे हैं हमने दो उल्टे बुनने हैं, ऐसे दो फंदे उल्टे बुने। अब राइट साइड में आएँगे तो हमने क्या करना है, इस फंदे को सिंपल उतारना है, है ना, और इसको भी सिंपल उतारना है। दो सीधे उतर गए, बाकी के फंदे हमने सीधे ही बुनने हैं ऐसे।
ये देखिए, ये साथ में चलेगी बटन पट्टी। एक बार फिर हम बता देते हैं कैसे करना है। जी देखिए, हम सीधा बुनते आए थे ना सिलाई को, तो लास्ट में आके हमने एक फंदा जो जे वाला है थ्रेड अपनी तरफ करना है, इसको उल्टा उतारना है और दूसरे को ऐसे पीछे से बुन लेना है, चाहे सिंपल बुन लीजिए ऐसे, ठीक है। अब आते हैं इसकी राइट साइड में। राइट साइड में इस फंदे को हम उतारेंगे और इन फंदों को हम जो उतारा था उसको बुन लेंगे ऐसे। तो हमारी जहां से चेन स्टार्ट हो जाएगी और जहां से भी जो हमने बताया था वैसे ही चेन स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप नहीं भी बनाना चाहते तो कोई बात नहीं, सिंपल फंदा उतारिए, वो चेन भी अच्छी लगती है। तो हमने अब बटन पट्टी के फंदे रखने हैं, तो हम देखते हैं कितने फंदे रखेंगे। ये देखिए, एक दो, ये चेन के साथ चलेंगे, दो चार छः और एक और फंदा, सात फंदे हम बटन पट्टी के रखेंगे। टोटल नाइन फंदे हो गए हमारे। तो बाकी जो फंदे हैं हमारे उनको तो हम फिर वैसे सीधा ही बुनेंगे, लेकिन अब हमने जहाँ पे जाली भी डालनी है और बटन होल भी डालना है, तो हम लास्ट में बटन होल रखेंगे। जहाँ पे इधर वाली साइड नहीं रखेंगे, दूसरी साइड रखेंगे। ऐसे गला आएगा तो इधर भी रख सकते हैं, दूसरी तरफ भी रख सकते हैं। तो अगर इधर रखना है तो इधर रखिए, लास्ट में रखना है, इसमें कोई वो नहीं है। हमें हमारे व्यूअर्स कमेंट करते हैं, लिखते हैं कि भाई मैम किस साइड बच्चों के बटन होल होने चाहिए और बटन किस साइड लगने चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है राजे, आप जिस तरफ चाहे बटन रख सकते हैं, क्योंकि बेबी का स्वेटर है, बड़ों का नहीं है। तो बेबी के स्वेटर में जहां आपको ठीक लगता है वहां पे आप बटन होल रख दीजिए। तो हम पहले पूरी सीधी सिलाई बनाएंगे, जहां आके हम बटन होल रखेंगे तो फिर वहीं बताएंगे। ये देखिए फ्रेंड, हमने नाइन फंदों पे बटन पट्टी बनानी है, तो हम इसमें बटन होल भी रखना है। तो हम क्या करेंगे, दो फंदे तो हमारे चेन के हैं, दो चार छः सात फंदे हमने बटन पट्टी के लिए हैं, तो हम एक फंदा बुनेंगे सात में से, फिर दूसरा फंदा, तीसरा, तीन फंदे हमने बुन लिए हैं। तो चार फंदे हमारे शेष बचते हैं, ये तो हम नहीं गिनेंगे, काउंट नहीं करेंगे। तो हम थ्रेड आगे करेंगे, आ, मतलब जाली डालेंगे ऐसे घुमा के, और दो का एक करेंगे, ठीक है, ऐसे, और बाकी के तीन फंदे बुन देंगे।
है ना। ऐसे बटन होल बना दिया है हमने। अब हम थ्रेड पीछे करेंगे, इस फंदे को सिंपल उतारेंगे सीधे को, और दूसरे सीधे को बुन देंगे। एक सीधे को सिंपल उतारा, दूसरे को बुन दिया। रॉन्ग साइड हम दोनों फंदे उल्टे बुनेंगे, पहला फंदा नहीं बुनेंगे, सिंपल उतारेंगे, दूसरा उल्टा बुनेंगे, थ्रेड पीछे करेंगे और बाकी की सिलाई हम सीधी बुनेंगे। हाँ, जहाँ हमने गलती की है वो हम आपको बताते हैं क्या है। हमें उल्टा बुनने की आदत है, उल्टा उल्टी सिलाइयाँ, इसलिए हमने वही किया है जो नहीं करना था। सीधी सीधी सिलाइयाँ बनानी थी, क्योंकि हमारे व्यूअर्स की हमें फरमाइश आती है कि मैम सीधी सिलाई भी बना सकते हैं, आप उल्टी सिलाई बताते हो, तो बिल्कुल आप सीधी सिलाई भी बना सकते हैं। जैसे हमने जहाँ तीन फंदे बटन पट्टी के बुने, चार फंदे हमारे जी हैं, तो हमने क्या करना है, थ्रेड इधर है, सीधा ही बुन रहे हैं। थ्रेड जब हम जाली डालते हैं तो ऐसे भी डाल सकते हैं, है ना। तो दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं, ऐसे दो का एक करना है। पहले हम, हमारा थ्रेड तो ऑलरेडी इधर ही है, तो जहीं पे हम जाली डाल देंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे, ठीक है। तो जहां हमारी जाली आ जाएगी बटन होल वाली, जाली मतलब बटन होल आ जाएगा, और बाकी के तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे। तीन फंदे हमारे बटन पट्टी के इधर हैं, ये देखिए ये सात फंदे हैं टोटल, तीन इधर हैं, तीन इधर हैं, बीच में बटन होल है। इस फंदे को हम सिंपल उतारेंगे जो सीधा दिख रहा है, और लास्ट वाले को हम सीधा ही बुन देंगे, उल्टा करने की जरूरत नहीं, सीधा बुनेंगे। अब आते हैं रॉन्ग साइड पे। रॉन्ग साइड पे हमने इसको सिंपल एक को उतारना है, जो हमने स्लिप किया है उसको उल्टा बुनना है, थ्रेड पीछे करना है, बाकी फंदे हमने सीधे बुनने हैं ऐसे। बस ये जे आप अगर स्टार्टिंग में आपको जाली बुनेंगे, स्टार्टिंग में अगर आप गले में ध्यान रखेंगे तो आपका पूरा स्वेटर अच्छे से बन के आएगा ऐसे। बस हम चार लाइनें बनाएंगे, तीन बनी है अभी। उसके बाद हम डिज़ाइन स्टार्ट करने वाले हैं, तो पहले हम वो सिलाइयाँ बना लें, फिर आप ये देखिए फ्रेंड, हमने ये फंदों को डिवाइड कर लिया है, गोल गला है, जहां बटन होल हमने बना दिया है तो हम आठ फंदों की पट्टी रखेंगे, बटन पट्टी, क्योंकि वो फिर थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आठ फंदों की बटन पट्टी रखी है टोटल, बीच में जे चेन वाले फंदे हैं। और हमने आठ फंदों के बाद, ये देखिए आठ फंदों के बाद हमने रखे हैं दो चार छः सात फंदे बीच में, तीन पे डिज़ाइन, आठ फंदे, दो, चार, छह, आठ फंदे शोल्डर के हैं, तीन फंदों का डिजाइन। बीस फंदे हमने बैक के रखे हैं, तीन फंदों पे डिजाइन, जहां फंदे दोनों तरफ बढ़ेंगे, इधर से भी इधर से भी। फिर हमने आठ फंदे रखे हैं, तीन फंदों का डिजाइन, बीच में सात फंदे रखे हैं, आठ फंदों की बटन पट्टी। तो ऐसे हमने रखे हैं। आपको एक बार बता देते हैं कि हमने कैसा किया है। हमने ये देखिए गुलाई दी है गले की, और जहां हमने बटन पट्टी रखी है, ठीक है। अब फोर जगह हमने फंदे बढ़ाने हैं। इधर ये फ्रंट का भाग है, ये हमारी बाजू है, ये हमारी बैक है, ये हमारी दूसरी बाजू है और ये फ्रंट का भाग है। तो हमने फंदों को कैसे रखा है, हमने एट फंदे बटन पट्टी के रखे हैं, जहां भी एट रखे हैं, ठीक है। सात फंदे हमने बीच में रखे हैं, सात फंदे, तो टोटल ये हो गए आठ और सात पंद्रह फंदे और पंद्रह। उसके बाद तीन फंदे हमारे आते हैं डिजाइन के, जहां हम इधर भी फंदा बढ़ाएंगे इधर भी, हर हर सीधी सिलाई में, उल्टी में नहीं बढ़ाएंगे। बीच में जो शोल्डर के हैं वो हमारे एट फंदे हैं। फिर हमने तीन फंदे लिए हैं जहां दोनों तरफ फंदा बढ़ेगा। बीच में बैक के हमने बीस फंदे लिए हैं, जहां तीन फंदे लिए हैं जहां फंदे बढ़ेंगे दोनों तरफ, जहां हमने फिर बाजू के आठ फंदे लिए हैं और तीन फंदे, तो टोटल ये सेवेंटी एट फंदे बनते हैं, ठीक है। इतने फंदे आपने लेकर इसको डिवाइड कर लेना है। डिवाइड करने के बाद आप इसको बनाना स्टार्ट करेंगे। तो कैसे इसमें डिजाइन डालना है, जो डिजाइन डाला हुआ है वो कैसे बनाना है वो हम आपको बता रहे हैं। तो फ्रेंड्स अब हम डिजाइन को स्टार्ट करेंगे। कैसे, ये देखिए, जो हमारा ये चेन आ रही है, एक सिंपल फंदा उतारा है ना, और दूसरा फंदा सिंपल बुन लिया, दो फंदे हो गए। आगे हमारे बटन पट्टी के फंदे हैं छह, क्योंकि हमने आठ रखे हैं तो हम छह फंदे वो भी बुन लेंगे, तो टोटल हमारे आठ फंदे हो गए, ठीक है। इसके आगे जो हमने ये डिजाइन साथ में चलाना है, इसको हम पहला फंदा उल्टा बुनेंगे। बटन पट्टी है, पहला फंदा उल्टा बुनेंगे, थ्रेड पीछे करेंगे। अब इस पे हम डिजाइन स्टार्ट करेंगे। तो डिजाइन को कैसे स्टार्ट करना है वो देखिए।
तीन फंदे हैं, इस फंदे को हमने ऊपर से टपाना है, ऐसे टपा दिया। अब इस फंदे को हम एक सिंपल बुनेंगे, फिर हम जाली डालेंगे और फिर एक और बुन देंगे। तो जाली डाल के हमारे ये तीन फंदे हो गए फिर, है ना। इसके साथ ही हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे। उल्टा बुनने के बाद थ्रेड पीछे करेंगे और ये तीन फंदे हम सिंपल बुनेंगे। पहले दो बुने थे, अब तीन बन गए। ये बीच में फिर हम डिजाइन डालेंगे ऐसा, लेकिन इससे पहले हम फंदा बढ़ाएंगे। फंदा कैसे बढ़ाना है, ऐसे सिंपल। फिर हम मार्क इधर रखेंगे, है ना, और इन तीन फंदों पे डिजाइन डालेंगे। जहां हमने फंदा बढ़ाया है उसके साथ इन तीन फंदों पे, तो लास्ट वाले फंदे को ऊपर से टपा देंगे और एक एक फंदा जब सिंपल सीधा बुनेंगे, फिर जाली डालेंगे और सिंपल सीधा बुनेंगे। तो तीन के तीन फंदे फिर हो गए। आगे हमने मार्क ले लेना है क्योंकि ये तीन फंदों का डिजाइन है। उसके बाद हमने फंदा बढ़ाना है, एक ऐसे फंदा बढ़ा लिया। अब हमने बीच वाले फंदे जितने हैं बाजू के, जे फ्रंट के थे जे बाजू के हैं, तो जे हमने बुन लेने हैं। फंदे एक एक बढ़ गया है, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ, ये दस फंदे हो गए। दो फंदे बड़े हैं बाजू के, आठ फंदे थे। अब जहां पे हमने फिर फंदा बढ़ाना है तो हम पहले फंदा बढ़ा लेंगे मार्क से पहले ही, फिर हम मार्क को इधर ले आएंगे और तीन फंदों पे डिजाइन डाल लेंगे, क्योंकि इसके दोनों तरफ हमने डिजाइन एक एक फंदा बनाना है और डिजाइन भी डालना है। तो हम एक फंदा सीधा बुनेंगे, जाली डाल लेंगे और एक फंदा और बुनेंगे। तीन के तीन फंदे फिर एज स्टिच हो गए। मार्क जहां रखेंगे और एक फंदा और बढ़ाएंगे ऐसे। अब बीच के जो बैक के ट्वेंटी फंदे थे वो ट्वेंटी टू हो गए हैं, वो ट्वेंटी टू फंदे हम बुन लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस और बाईस। बाईस फंदे हमने बुन लिए हैं सीधे। फिर जहां हम फंदा बढ़ाएंगे फिर मार्क को इधर लाएंगे और तीन फंदों पे डिजाइन डालेंगे। लास्ट वाले फंदे को ऊपर से टपाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, जाली डालेंगे और एक और फंदा सीधा बुनेंगे। डिजाइन डल गया। मार्क इधर रखा, डिजाइन के फंदे तीन एज स्टिच है, एक फंदा और बढ़ाया। अब बाजू के फंदे बुने, अब ये फंदे बढ़ते जाएंगे। रजे फंदे बढ़ गए। जहां फिर डिजाइन आना है तो फंदा बढ़ेगा और मार्क इधर आएगा और हम डिजाइन डालेंगे। ये हमारे थोड़े से उल्टे फंदे आ गए थे, तो जहां पे फिर डिजाइन डालना है जो बीच के तीन फंदे हैं, एक सिंपल बुनेंगे सीधा, फिर हम बढ़ाएंगे फंदा और ऐसे सीधा बुन लेंगे। जहां हम मार्क इधर रखेंगे और फंदा बढ़ाएंगे और बाकी फंदे हम सीधे बुनेंगे फ्रंट के, जितने फंदे हमारे हैं। और जहां हम फंदा नहीं बढ़ाते, ये बटन पट्टी के साथ है, जहां हम उल्टा बुनते हैं एक उल्टा बुनते हैं, तो जहां हम थ्रेड अपनी तरफ करके उल्टा बुनेंगे उसके साथ ही हम तीन फंदों पे डिजाइन डालेंगे, एक, फिर जाली डाल के तीसरा, तो जो डिजाइन डाल दिया उसके साथ ही हम उल्टा फंदा बुनेंगे, थ्रेड पीछे करेंगे। अब हमारी ये बटन पट्टी है तो बटन पट्टी हम सीधे सीधे फंदे बुन के कवर करते हैं। ये लास्ट में है तो इस फंदे को स्लिप करेंगे सीधे को और दूसरा साथ का बुन लेंगे। ठीक है, अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड पे। रॉन्ग साइड पे भी हम उल्टे पे उल्टे, सीधे पे सीधे, तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट फंदा सिंपल उतारेंगे उल्टा और उल्टे दूसरे को उल्टा बुनेंगे, दो थ्रेड पीछे, छह फंदे सीधे बटन पट्टी के, चार, पाँच, छ। छह बटन पट्टी के हो गए, दो हमारे चेन के हो गए, आठ फंदे बटन पट्टी के। अब मार्क हम जहाँ रख लेंगे, जहाँ मार्क रखा तो इस फंदे को हमने सीधा बुनना है जो उस तरफ से उल्टा था, ठीक है। थ्रेड अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे डिजाइन वाले, जाली डाल के बनाया था डिजाइन, तीन उल्टे एक सीधा, फिर उसके साथ बाकी के फंदे भी सीधे। जहां हमने फंदा बढ़ाया था वो सीधा बन गया। अब मार्क इधर रखेंगे और बीच के डिजाइन वाले तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। जहां जहां डिजाइन है वहां वहां हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, जहां डिजाइन नहीं है वहां हम सीधे फंदे बुनेंगे। तो चार जगह फंदे बढ़ते हैं तो चार जगह हम सीधे सीधे तीन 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 फंदे बुनेंगे। वह हम आपको दिखाते हैं, एक बार थोड़ा सा बुन लें। ये देखिए, ये रॉन्ग साइड है तो हमारे एक डिजाइन तो हम जहां डालते हैं बटन पट्टी के साथ वहां तीन उल्टे आएंगे, फिर जहां फंदे बढ़ाते हैं वहां उल्टे, फिर फंदे बढ़ाते हैं उल्टे, फंदे बढ़ाते हैं उल्टे, फंदे बढ़ाते हैं उल्टे और बटन पट्टी के साथ उल्टे। तो एक दो तीन चार पांच और छह जगह हमारे तीन तीन फंदे उल्टे आएंगे रॉन्ग साइड पे, बाकी फंदे सीधे आएंगे। ये देखिए फ्रेंड, डिजाइन हमारा जहां स्टार्ट हुआ है और तीन जो जहां जहां फंदे बढ़ाने वहां, तो जैसे हमने डिजाइन बना लिया, उल्टी सिलाई बनाई, अब हम फिर सीधी सिलाई में है तो हम सिंपल फंदा उतारेंगे, इसको स्लिप करेंगे और छह फंदे सीधे बुनेंगे जो हमारे बटन पट्टी के हैं। तो टोटल हो गए आठ फंदे। जहां हम आ, बना ली है बटन पट्टी तो इसके ए फंदे हम मार्क रख लिया है। अब इसके साथ हमने एक उल्टा फंदा लिया है तो हम उल्टा ही बुनेंगे और बाकी के तीन फंदे अब जैसे जाली डाल दी है और उल्टी सिलाई बना ली है, अब हमने जाली नहीं डालनी, हमने तीन सीधे ही बुनने हैं ऐसे, ठीक है। और एक फंदा उल्टा बुनना है, बाकी फंदे हमने सीधे बुनने हैं ऐसे।
आगे हमने ये तो बटन पट्टी के साथ है तो एक एक उल्टा रख दिया, डिजाइन चलेगा, जो कि इतना डिजाइन हमारा चलना ही चलना है लास्ट तक। उसके बाद जो हमने ये तीन फंदे बीच में रखे हैं डिजाइन के, इसके साथ एक फंदा बढ़ेगा तो हम पहले फंदा बढ़ा लेंगे, ठीक है। फंदा जैसे ही हमने बढ़ाया उसके साथ अब हमने ये तीन फंदे सिंपल बुनने हैं, एक दो तीन, ऐसे। अब हमने फंदे नहीं बढ़ाने, जहां डिजाइन नहीं बनाना है, जहां हमने एक फंदा और बढ़ाना है। फंदा बढ़ाने के बाद हमने आगे के फंदे सिंपल बुनने हैं। अभी हमने ये मार्क लगा रखे हैं, इसके बाद हम मार्क हटा देंगे थोड़ा सा बनने के बाद, क्योंकि फिर आपको डिजाइन दिखने लग जाएगा। तो ऐसे हमने ये पूरी सिलाई बनानी है, जैसे हमने जहां बनाया और जहां बनाया। तो इसमें सीधे सीधे तीन आएंगे, अब जाली नहीं डलेगी और उल्टी सिलाई पे उल्टे पे उल्टे, और वो हम आपको बताते हैं। पहले ये सिलाई हम कंप्लीट कर लें, उसके बाद रॉन्ग साइड भी बता देते हैं एक बार। ये देखिए ऐसे आएगा। ये देखिए लास्ट में आ गए हैं हम। अब हम उल्टा फंदा तो उल्टा ही बनाएंगे, थ्रेड पीछे करेंगे, एक दो तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक उल्टा बनाएंगे। ये बटन पट्टी के आगे फंदे हैं, हम उतार भी सकते हैं। अब हमें समझ आ गया है कि जहां उल्टा उल्टा फंदा आएगा और आठ बटन पट्टी के फंदे हैं, क्योंकि ये न्यू बॉर्न Baby sweater है तो इतने फंदे ही सेट हैं। तो सीधा सिंपल उतारेंगे और लास्ट वाला सीधा बुन लेंगे, बस बहुत आसान है। अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड पे। रॉन्ग साइड पे हम सिर्फ जहां पे उल्टे पे उल्टे और सीधे सीधा बनाएंगे और जो बीच में तीन तीन फंदे हैं वो उल्टे बनाएंगे। तो देखिए सिंपल फंदा उतारा, फिर इसको हमने बुन लिया, थ्रेड पीछे किया और एक दो तीन चार पाँच छः, तो आठ फंदे हमारे बटन पट्टी के। फिर हमारा एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, है ना, फिर एक फंदा सीधा, बाकी फंदे भी सीधे। बस ये ध्यान रखना है आपने, बटन पट्टी के साथ बाकी फंदे सीधे आएंगे। ये बड़ा हुआ फंदा है।
ये देखिए हम मार्क हटा भी सकते हैं अब, और क्योंकि ये फंदे हमारे तीन उल्टे हैं, जहां हम फंदे बढ़ाते हैं बीच वाले तीन फंदे उल्टे, जो बढ़ाए हैं वो सीधे। अगर आपको आसानी लगे तो हटा सकते हैं, अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप लगा रहने दें मार्क, क्योंकि उसी से ही सारा डिज़ाइन कवर होता है। अगर बिगनर हैं तो हटाइए नहीं, आराम से बुनते जाइए। जिनको आता है वो इसको हटा भी सकते हैं, क्योंकि एक बार हमने देखना है कि हमने बना लिया है तो उस हिसाब से हम चलेंगे। ये देखिए अगर आपने नहीं हटाना है तो आप नहीं हटाइए मार्क, अभी थोड़ा और बुन लीजिए, मार्क को यहीं रखिए, थ्रेड अपनी तरफ कीजिए और तीन फंदे बीच के उल्टे बनाइए, एक दो तीन, ठीक है। ये है तीन, एक इधर का फंदा है और बाकी फंदे आप सीधे बनाइए। जहां मार्क है तो अपनी तरफ थ्रेड कीजिए और मार्क को भी रखिए और एक दो तीन फंदे उल्टे बुनिए, फिर थ्रेड पीछे कीजिए, मार्क रख लीजिए और बाकी फंदे जो बड़े हुए हैं और फ्रंट के हैं वो सीधे बुनिए, सीधे फंदे तक। फिर आप तीन फंदे उल्टे बुनिए, ये रॉन्ग साइड है, उल्टे बुनिए, फिर एक फंदा सीधा बुनिए, है ना। और बटन पट्टी के भी फंदे सीधे ही बुनने हैं, चाहे आप मार्क हटा दें, वो आपकी मर्जी है। और लास्ट में आपको पता है कि ये फंदे दो उल्टे बुनने हैं ऐसे। अब आते हैं इसकी राइट साइड में। अब दोबारा से डिजाइन स्टार्ट होगा और मार्क हम हटा सकते हैं, आपको दिखा देते हैं जहां पे डिजाइन फिर दोबारा स्टार्ट होगा। तो बटन पट्टी के बुनेंगे, एक सिंपल सीधा उतारा, इसको स्लिप कर लिया, दोनों ही स्लिप किए हैं, डायरेक्शन चेंज है, एक को सीधा ही स्लिप किया, इसको ऐसे स्लिप किया और बाकी के फंदे हमने सीधे बुन लिए।
तो हमारे टोटल फंदे आठ हैं, एट है ना। अब ये मार्क हमने लगाया था तो हटा सकते हैं इसको, हटा के आप ये देखिए इसके साथ अब उल्टा उल्टा फंदा आएगा तो हमने उल्टा ही बुनना है, ठीक है। थ्रेड पीछे करेंगे, थ्रेड पीछे करेंगे और इस पे हम अब डिजाइन डालेंगे। तो तीन फंदे हैं, लास्ट वाले फंदे को ऊपर से टपाएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, जहां जाली डालेंगे और एक फंदा और सीधा बुनेंगे। तीन के तीन फंदे फिर डिजाइन पे आगे, एक उल्टा फंदा बुनेंगे, बाकी फंदे हम सीधे सीधी सिलाई, क्योंकि सीधी सीधी सिलाई का बुन रहे हैं तो सीधी सीधी सिलाई बुनेंगे। अब जैसे आपने मार्क हटाना है तो आपने ये मार्क हटाइए, लेकिन ये तीन फंदे जो हैं हमारे, इस पे डिजाइन डालने से पहले एक फंदा आप बढ़ा लीजिए। हर बार बढ़ाना है तो हर बार आपने फंदा बढ़ाना है। अब फिर तीन पे डिजाइन डालिए, ऐसे एक सिंपल बुनिए, जाली डालिए और सिंपल बुनिए, है ना। अब इसको भी हटा दीजिए और इसके साथ ही इस जहां पे जाली डाल लीजिए और फंदा बढ़ा दीजिए। दोनों तरफ फंदे बढ़ते जाएंगे। तो ऐसे आपने पूरी सिलाई ऐसे ही बनानी है, दोनों तरफ फंदे बढ़ाते जाना है। देखिए मार्क हमने हटा दिए हैं, ये बनकर रेडी हुआ है, जे वाला भी हटा देंगे। तो ऐसे अब हमने आगे बुनते जाना है, सीधा सीधा पूरा ऐसे ही। तो ये डिजाइन बनता जाएगा जहां पे भी बनेगा और दोनों तरफ फंदे भी बढ़ेंगे। तो ऐसे ही आप बनाते हुए जाइए। और अब हम पूरा इतना बुन के फिर आपको दिखाएंगे। जहां पे भी देखिए डिजाइन बन गया है, जहां पे भी बना है, ऐसे ही आपने पूरी जगह पे बनाना है। अगर हम तीन फंदे जे बुनते हैं तो इसके साथ एक उल्टा फंदा बुन के बढ़ाएंगे तो भी अच्छी ग्रेस आएगी, मुझे लगता है। जैसे हमने ये फंदा बढ़ाना है, फंदा बढ़ा के एक उल्टा बुनिए, तीन सीधे बुनिए, एक उल्टा, जैसे इधर बुन रहे हैं ना ऐसा ऐसा बुनिए तो ज्यादा फिनिशिंग आएगी, मेरा ख्याल है। तो कोई नहीं, हम आगे ऐसा ही बना के देखेंगे।